कोरोना वायरस के खौफ के कारण चीन में जिंदगी ठहर गई है। लोग कमरों में कैद हैं, बगैर मास्क लगाए घर से बाहर निकलने पर रोक है। आलम यह है कि मेडिकल यूनिवर्सिटी के कैंपस के बाहर रहने वाले छात्रों के प्रवेश पर भी रोक लग गई है। ऐसा कहना है चीन के झिलिन मेडिकल यूनिवर्सिटी की छात्रा शालिनी सिंह का। शालिनी सिंह जनवरी के दूसरे हफ्ते में ही शहर वापस लौट आई। उन्होंने बताया कि चीन में कोरोना वायरस का संक्रमण तेजी से फैल रहा है। उनके साथ पढ़ने वाले 20 से अधिक भारतीय छात्र चीन में अभी भी अपने कमरों में कैद हैं। झिलिन में भी तीन मरीजों की पुष्टि हुई है। इसके बाद झिलिन मेडिकल यूनिवर्सिटी भी खौफजदा हो गई है। यूनिवर्सिटी में करीब 200 से अधिक छात्र भारतीय हैं जो मेडिकल की पढ़ाई कर रहे हैं। जनवरी के पहले हफ्ते में जब सर्दी की छुट्टियां शुरू हुई तो ज्यादातर छात्र वापस स्वदेश लौट आए, लेकिन 20 से अधिक भारतीय छात्र अभी भी चीन में ही रुक गए। वे वहां अब फंस गए हैं। वे कैंपस से बाहर कमरा किराए पर लेकर रहते हैं। प्रशासन की तरफ से उन्हें कमरे में रहने का ही आदेश दिया गया है। जरूरी सामान की खरीद के लिए भी बाजार जाने की इजाजत नहीं है। उनके लिए भी मास्क लगाकर ही जाना अनिवार्य है। चीन के नानचुक शहर में स्थित शिनियन मेडिकल कॉलेज में एमबीबीएस की दूसरे वर्ष की छात्रा श्वेता कुमारी भी 14 जनवरी की सर्दियों में छुट्टियां मनाने वापस भारत लौट आई थी। श्वेता ने बताया कि नानचुक में अभी 150 भारतीय छात्र पढ़ाई कर रहे हैं। इस समय 15 से ज्यादा छात्र वहीं नानचुक में ही रुके हुए हैं। सभी व्हाट्सएप के जरिए एक दूसरे के संपर्क में हैं। नानचुक में अभी एक मरीज की कोरोना वायरस के पाए जाने की तस्दीक हुई है। इसके बाद कॉलेज प्रशासन ने कैंपस से बाहर रहने वाले छात्रों के मेडिकल कॉलेज में एंट्री पर रोक लगा दी है। एक हफ्ते पहले से ही चीन में प्रशासन ने सभी मेडिकल कॉलेज में थर्मल एंट्री गेट लगवा दिए थे। इस गेट से सभी छात्र कॉलेज के अंदर प्रवेश कर सकते थे जिनके शरीर का तापमान 37 डिग्री सेल्सियस यानी 98.6 फ़ारेनहाइट से कम हो। इससे अधिक शरीर का तापमान होने पर अलार्म बज जाता है, जिसके बाद सुरक्षा कर्मी व स्वास्थ्य कर्मी उसे अस्पताल में भर्ती करा रहे हैं। शालिनी सिंह ने बताया कि कोरोना वायरस पर नियंत्रण नहीं हो सका है। चीन से उनके साथियों ने बताया कि बीजिंग यूनिवर्सिटी को खाली करा दिया गया है और झिलिन मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रशासन ने अगले आदेश तक विदेशी छात्रों की एंट्री पर रोक लगा दी है।
हमारी वीडियोस को देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।